सोशल मीडिया के इस जमाने में सेलफी का ट्रेंड है जो कई बार जानलेवा सावित हो रहा है ऐसा ही कुछ हुआ है मदप्रदेश की आर्थिक राजधानी इंदोर में जहां एक यूवक सेलफी लेने के चक्कर में गहरे पानी में डूब गया और उसकी जान चली गई बताया जा रहा है कि खुडैल थाना छेतर के मोहारी फॉल पर इंदोर खजराना के कुछ यूवक पिकनिक मनाने गए थे गूमने गए दोस्तों का ये ग्रूप 700 फिट गहरे कुंड में उतर रहा था इस दोरान ये सेलफी लेने लगे सेलफी लेने के दोरान ही दो दोस्त कुंड में गिर गए जिसमें से एक यूवक की डूबने से मौत हो गई मृतक छे बहनों का इकलोता भाई था मृतक का नाम मोहीन बताया जा रहा है ग्रामिनोरे पुलेस को इस हाथसे की जानकारी दी इसके बाद SDRF की टीम मौके पर पहुँची और कई घंटों के रेस्क्यू ऑपरेशन के बाद शौको पानी से बाहर निकाला गया यह कल एक जुलाई को दिन में दो फेर के एक से दो बजे के बीच में जम्रतत अनस और्फ मोहीन है अपने दोस्तों के साथ भूमने के लिए आया था मौरी पाल जीचे मौरी फाल में कुन में उतरने के दोरां जब यह सेल की ले रहे था तेर फिजलने से इसकी दूबने के जानकारी के मुताबिक पानी के गहरे कुंड की वजह से युवक का शौन नहीं मिल पा रहा था जिसे तलाशने के लिए आसपास के छेत्र में भी रेस्क्यू किया गया पुलिस ने बताया कि इस हाथसे को लेकर सभी अलर्ट है उन्होंने कहा कि जल्द ही इलाके में जगह अब तक हुए हाथसों के फोटो लगाये जाएंगे और लोगों को जागरुक करने के लिए बोड भी लगाये जाएंगे ताकि ऐसे हाथसे दोबारा नहों उधर मृतक के परिवार में कोहराम मचा हुआ है कि अुआ है झाल झाल